Hello students, today we are going to read our chapter A Triumph of Surgery. Students, मैं आपको बता दूं कि हमने कुछ दिन पहले एक सीरीज स्टार्ट की थी जिसमें हम हमारी जो NCERT English बुक है सिक्स टू टेंथ, उनमें हम चैप्टर वाइज हिंदी मतलब चैप्टर के एक्सप्लेनेशन दे रहे थे, हम हिंदी में कर रहे थे पॉइंट टू पॉइंट, एक लाइन टू लाइन, और बीच में हम कुछ टाइम तक वीडियो नहीं डाल पाए, तो उसके लिए I am really very very sorry students. लेकिन अब हमारी ये सीरीज जो है ये कंटिन्यू रहेगी। हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास टेंथ से, जो चैप्टर फर्स्ट है क्लास टेंथ का, footprint वाली जो बुक है उसमें हम स्टार्ट कर रहे हैं। चैप्टर का नेम है a triumph of surgery. Students, Tricki a small dog is pampered and overfed by his rich mistress. Tricky एक छोटा कुत्ता था, वो उसकी जो मकान मालकिन थी वो उसे बहुत ज़्यादा खिला देती है। ही फॉल सीरियसली इल, वो सच में बहुत बीमार हो जाता है। And his mistress consult a veterinary surgeon, और उसकी जो मालकिन है वो फिर एक पशु चिकित्सक से मिलती है। Does he perform an operation, क्या वो उसका ऑपरेशन करते हैं? डज द डॉग रिकवर, क्या कुत्ता वैसे ही ठीक हो जाता है, दोबारा से हो पाता है वो ठीक? तो वो सब हम इस चैप्टर में रीड करेंगे। I was really worried about Tricki this time. इस बार मैं ट्रिकी को लेके सच में बहुत चिंतित था। I had pulled up my car when I saw him in the street with his mistress. मैंने अपनी गाड़ी रोक ली जब मैंने गली में उसको अपनी मालकिन के साथ देखा। And I was shocked at his appearance, और मैं उसे देख के बहुत हैरान था। He had become hugely fat like the bloated sausage with a leg at each corner. वो सच में बहुत ज़्यादा मोटा हो गया था, एक फूले हुए कुलचे जैसा जिसके चारों कोनों पे जिसके चारों कोनों पे टांग लटकी थी। His eyes bloodshot and rheumy, उसकी आंखें बिल्कुल लाल हो चुकी थी खून की तरह, जिनमें से पानी बह रहा था। Stared straight ahead and his tongue lolled from his jaws, और उसकी जो आंखें हैं वो सीधी उस पर जो मतलब सामने की तरफ घूर रही थी और उसकी जीभ जो है वो जबड़ों के बीच में लटक रही थी। Mrs Pumphrey hesitant to explain, Mrs Pumphrey थोड़ी हेजिटेट हो रही थी एक्सप्लेन करने में, बताने में। वो जल्दी जल्दी समझाने लगी कि शी वो ही वॉज सो लिस्टलेस, वो सच में बेजान सा हो गया था mister Herriot. He seem to have no energy, ऐसा लगता था कि उसमें ताकत ही न रही हो। I thought he must be suffering from malnutrition, मैंने सोचा कि ज़रूर ही उसमें कुपोषण की कमी हो गई होगी, शायद पौष्टिक भोजन ना मिलने से। So I have been giving him some little extras between meals to build him up, तो इसलिए मैंने उसे खाने के बीच में थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा देने की कुछ शुरुआत की। Some malt and cod liver oil, कुछ शराब और कुछ जो माल्ट वगैरह बोल देते हैं, जो से बना हुआ भोजन बोल देते हैं हम यहाँ पे, माल्ट की जगह शराब नहीं लिखेंगे, मछली का तेल, और रात के समय a bowl of Horlicks at night to make him sleep, ताकि उसे अच्छी नींद आ जाए। रात के टाइम में उसे एक प्याला हॉर्लिक्स का दे देती। नथिंग मच रियली, सच में इसके अलावा मैं उसको कुछ नहीं देती। And did you cut down on the sweet things as I told you, लेकिन क्या जो मैंने आपको बताया था मीठी चीज़ें देना बंद कर दी उसको?
Oh I did for a bit but he seemed to be so weak I had to relent. सच में ही मैंने उसे थोड़ा बहुत तो बंद कर दिया but he seemed to be so weak I had to relent. लेकिन वो सच में ही इतना कमज़ोर दिखलाई देता था, इसलिए मुझे बंद नहीं करना पड़ा, मुझे मुझे उसे देना पड़ा। I looked down again at the little dog. मैंने दोबारा से उस छोटे कुत्ते की तरफ देखा। That was the trouble, मुसीबत वही थी। Tricki's only fault was greed. Tricky की एकमात्र गलती थी उसका लालच। He had never been known to refuse food. वो कभी खाने के लिए मना करना जानता ही नहीं था। ही हाँ he would tackle a meal at any hour of the day or night. और वो दिन और रात के समय किसी भी टाइम खाना खा लेता था। And I wondered about all things Mrs Pumphrey hadn't mentioned. और मैं उन सब चीज़ों के बारे में सोचता रहा, हैरान था उन सब चीज़ों के बारे में सोच के जिनका जिक्र मिसिज पम्फ्रे ने नहीं किया होता। Are you giving him plenty of exercise? क्या आप उसे पर्याप्त एक्सरसाइज करवा रही हो, व्यायाम करवा रही हो? Well he has little walks with me as you can see. नहीं, वो मेरे साथ बस थोड़ी बहुत सैर कर लेता है जैसा कि आप देख सकते हैं। बट हॉडकिन द गार्डनर, लेकिन जो हॉजकिन है हमारा गार्डनर है, had been down with lumbago. Lumbago होता है गठिया बोलते हैं जिसको गठिया बाय बोलते हैं, जिसमें मतलब हड्डियाँ जुड़ जाती हैं, बिल्कुल। वो बीमार पड़ गया है। So there has been no ring throwing lately. तो उसके बाद से इसे जो रिंग फेंका फेंक कर दौड़ाने वाली जो एक्सरसाइज है वो भी इसकी नहीं हो पाई। Then student I try to sound severe. मैंने थोड़ा सा मतलब कठोर दिखने का प्रयत्न किया। Now I really mean this. अब मैं आपको बता देता हूँ, बिल्कुल मतलब की बात कर रहा हूँ। If you don't cut his food right down and give him more exercise he is going to be really ill. और अगर आप उसे एक्सरसाइज नहीं करवाएंगी या फिर उसे मतलब खाना उसका कम नहीं करेंगी, कसरत नहीं करवाएंगी, तो वो सचमुच बीमार पड़ जाएगा। You must harden your heart. आपको अपना दिल सख्त बनाना होगा और and keep him on a very strict diet. और उसे बहुत कम खाने को, नपा तुला भोजन आप उसको देंगे। Mrs Pumphrey wrung her hands. Mrs Pumphrey अपने हाथ मलने लगी। Oh I will Mister Herriot. हाँ मिस्टर हैरियट, मैं ऐसा ही करूँगी। I am sure you are right. हाँ मैं भी सोचती हूँ आप सही कह रहे हो। But it is so difficult, so very difficult. लेकिन ये बहुत मुश्किल काम है, बहुत ही मुश्किल। She set off head down along the road as if determined to put the new regime into practice immediately. और ऐसा कह के उसने उसने अपनी जो गर्दन है वो नीचे कर ली, अपना सिर नीचे कर लिया, सड़क की तरफ चल दी। मानो ऐसा सोच रही हो कि जैसे वो जो नई एडवाइस है वो तुरंत ही उसको मानने वाली हो। I watched their progress with growing concern. मैंने चिंता सहित उनकी तरफ देखा जब वो जा रहे थे। The Tricki was too Tottering along in in his little tweed coat Tricki जो है वो भी अपने उसमें जो उसने कोट पहन रखा था, उसमें डगमगाता हुआ चल रहा था ऊनी कोट में। और he had a whole wardrobe of these coats उसके पास ऐसे कोटों की पूरी एक अलमारी थी for the cold weather and rain coat for the wet days ठंड के मौसम के लिए भी और बरसात के मौसम के लिए भी। He struggled on drooping in his harness और वो बड़ी मुश्किल से चल रहा था। I thought he would it wouldn't be long before I heard from Mrs Pumphrey मैंने सोचा कि इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है कि मिसिज पम्फ्रे मुझे जल्दी ही बुलाने वाली है। The expected call came within a few days और जिस कॉल की मुझे उम्मीद थी वो कुछ ही दिनों में आ गई मेरे पास। Mrs Pumphrey was distraught Mrs Pumphrey काफ़ी परेशान थी। Tricki would eat nothing Tricki कुछ नहीं खा रहा था। Refused even if even his favourite dishes इसके अलावा वो अपनी फेवरेट डिशेज़ के लिए भी मना कर रहा था। And besides he had bouts of vomiting और इसके अलावा वो बहुत सारी उल्टियाँ कर रहा था। He spent all his time laying on a rug panting वो अपना पूरा दिन अपने जो उसका कालीन था उस पर ही बिता देता। Didn't want to go for walk और ना ही वो वॉक के लिए जाना चाहता। हाँ।